हिमाचल में परिवहन सेवाओं पर भी कोरोना का असर पड़ रहा है। बढ़ते संक्रमण के बीच पाबंदियां लगने से हिमाचल में पथ परिवहन निगम को नुकसान उठाना पड़ रहा है और ऐसे में अब बाहरी राज्यों के अलावा हिमाचल में भी रूट मर्ज करने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। हिमाचल में कोरोना के बढ़ते मामलों और फाइव डे वीक के चलते परिवहन निगम को सवारियां नहीं मिल रही है, जिससे एचआरटीसी को रोजाना 35 से 40 लाख रुपए का नुकसान हो रहा है। शनिवार और रविवार को जिन रूटों पर चार बसें भेजी जा रही थी, वहां दो बसें भेजी गई, जबकि सिंगल रूट पर चलने वाली बसें पहले की तरह चलती रही। हिमाचल में दो दिनों में ही लगभग 800 रूट मर्ज किए गए हैं। बाहरी राज्यों के लिए पहले तेरह रूट मर्ज किए गए थे, अब 30 रूटों पर बसें नहीं भेजी गई हैं। दिल्ली, चंडीगढ़, हरियाणा और उत्तराखंड से हिमाचल आने वाली बसों में भी नाममात्र सवारियां हैं। कुल्लू डिपो ने भी अपने लंबे रूटों पर बसों को समायोजित करना शुरू कर दिया है। एचआरटीसी ने मनाली से दिल्ली के लिए पांच लग्जरी रूटों में चार को बंद कर दिया है। एक एसी और तीन वॉल्वो बसों का दिल्ली के लिए अब संचालन नहीं किया जाएगा। यात्रियों की सुविधा के लिए महज एक वॉल्वो बस ही भेजी जाएगी। आपको बता दें कि एचआरटीसी के 35 परिचालक कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसके चलते निगम प्रबंधन ने सवारियों के लिए नए दिशा निर्देश भी जारी किए हैं। परिवहन निगम ने यात्रियों के लिए नए दिशा निर्देश जारी करते हुए कहा है कि सर्दी, खांसी और जुकाम वाले यात्रियों को बस में बैठने नहीं दिया जाएगा। परिचालकों को अपनी सुरक्षा को देखते हुए टिकट काटने को कहा गया है। एचआरटीसी की बसों में ओवरलोडिंग नहीं होगी। परिवहन निगम की बसों में एक से तीन नंबर सीट पर कोई भी सवारी नहीं बैठेगी। चालक के साथ पहली सीट पर कंडक्टर बैठेगा।